दोस्तो हाली में प्रधान मंत्री नरेन मोदी ने यूपी के आयोध्या में राम मंदिर का उद्गाटन किया था इसके कुछी दिनों बाद UAE के अबुदाबी में भी एक विशाल राम मंदिर का निर्मान किया गया इसी बीच अब खबर आ रही है कि पाकिस्तान में भी एक राम मंदिर का निर्मान हो रहा है हाला कि ये आयोध्या या अबुदाबी की तरह भवव्य नहीं है लेकिन ये मंदिर पाकिस्तान के अल्पसंखेग हिंदु और के लिए काफी अहमियत रखता है बतादे पाकिस्तान के डेरा रहिम यारखान के निवासी माखनलाल जैपाल ने अपने एक यूटूब वीडियो में इस मंदिर को दिखाया है और इसके बारे में जानकारी भी शेयर की है इनके मुताबिक सिंध प्रांत के इसलाम कोट में करीब 200 जाल पुराना राम मंदिर है जहां आसपास के हिंदू पूजा अर्चना करने आते हैं इस मंदिर की इमारत पुरानी होने की वज़ह से जरजर हो चुकी है हाला कि अब इसका दुबारा पुनर निर्मान किया जा रहा है खास बात यह है कि इस नई इमारत को बनाने वाले सभी कारीगर और मज़ूर मुसल्मान है उम्मीद है कि अगले छे महिने में मंदिर की नई इमारत बन कर तैयार हो जाएगी जिसके बाद मूर्तियों को पूरे वीदी विधान के साथ मंदिर में इस्थाफित किया जाएगा आपको बता दे कि पाकिस्तान में आजादी के पहले से ही कई मंदिर मोजूद है लेकिन मेंटेनेंस ना होने के कारण इनकी हलत जरजर हो चुकी है तो दोस्तों वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले ताकि देश और दुनिया की तमाम अनों की खबरे हम आपके लिए लाते रहें